नमस्कार, स्वागत है आपका दमदार समाचार लगातार में। बढ़ते हैं खबरों की ओर। ऐतिहासिक रामलीला मैदान में दिल्ली सरकार का पाँच सौ आई सी you bed का स्थायी अस्पताल तैयार है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शुक्रवार को इस अस्थायी अस्पताल का दौरा भी किया। शनिवार से दो सौ पचास इंटेंसिव केयर यूनिट बेड के साथ यह अस्थायी अस्पताल शुरू हो जाएगा। दो सौ पचास बेड्स के बाद में शुरू होंगे और यह अस्पताल दिल्ली सरकार के सबसे बड़े कोरोना अद्यतन लोकनायक जयप्रकाश अस्पताल का एक्सटेंशन है। गौरतलब है कि कोरोना की दूसरी लहर में आई सी you bed की जरूरत के मद्देनजर दिल्ली में इससे पहले भी पाँच सौ बेड का एक अस्थायी अस्पताल बनाया गया है। जी टी बी अस्पताल के सामने इस अस्पताल को मात्र दस दिनों में तैयार किया गया था। इस अस्पताल में ऑक्सीजन स्टोर करने के लिए ऑक्सीजन टैंक भी लगाए गए हैं। वैसे दिल्ली के लिहाज से यह खबर राहत भरी है कि देश की राजधानी में कोरोना के नए मामलों की संख्या लगातार कम हो रही है और इस कारण संक्रमण दर भी गिरावट के साथ यह बारह फीसदी पर आ गई है। अब
पे L N J P hospital के ढाई सौ आई सी you beds और चालू हो रहे हैं और इसी के साथ ढाई सौ और हैं, वो ढाई सौ परसों तक चालू हो जाएंगे। तो लगभग पाँच सौ आई सी you beds यहाँ पे चालू हो रहे हैं। आ, ये इन्होंने केवल पंद्रह दिन के अंदर ये पूरा सेटअप तैयार किया है। आप लोगों को याद होगा कि पंद्रह दिन पहले मैं यहाँ देखने के लिए आया था तो ये पूरा मैदान होता था। रात दिन चौबीस घंटे मेहनत करके हमारे डॉक्टर्स ने, पैरामेडिक स्टाफ ने, इंजीनियर्स ने, वर्कर्स ने, मजदूरों ने मिलके ये आ, बिल्कुल वॉर फुटिंग के ऊपर मिशन मोड में ये पाँच सौ आई सी you beds तैयार किए हैं। परसों हम लोग वहाँ पे जी टी बी हॉस्पिटल में गए थे, वहाँ पे भी इसी तरह के पाँच सौ आई सी you beds तैयार हुए हैं। तो अब लगभग एक हज़ार और नए आई सी you beds Delhi में तैयार हो गए हैं। इसी तरह से दो सौ आई सी you beds Radha Swami सत्संग ब्यास छतरपुर में तैयार हो रहे हैं। तो टोटल बारह सौ आई सी you beds, मुझे लगता है एक दो दिन और लगेंगे, आ, जो इनका दूसरा ब्लॉक है वो पूरा होने में बारह सौ आई सी you beds अपने तैयार हो जाएंगे। वक्त दिल्ली में कोरोना की स्थिति में काफ़ी सुधार हो रहा है, तो बेड्स तो अब काफ़ी खाली हो रहे हैं अस्पतालों के अंदर, लेकिन आई सी you beds उतने खाली नहीं हो रहे। इसका मतलब लोग थोड़े जो सीरियस पेशेंट्स हैं वो अभी सिस्टम में थोड़े सीरियस पेशेंट्स ज़्यादा हैं, आई सी you beds की कमी है। लेकिन ये बारह सौ आई सी you beds आने के बाद अब मैं समझता हूँ कि शायद आई सी you beds की कमी दूर हो जाएगी।
सर, BJP प्रवक्ता हैं संबित पात्रा, वो ये कह रहे हैं कि दिल्ली में कभी, एक रिपोर्ट के हवाले से आरोप लगा रहे हैं, दिल्ली में कभी ऑक्सीजन की कमी नहीं थी, स्टोरेज की कमी थी।
मेरा ये रिक्वेस्ट है सबसे कि ये टाइम राजनीति करने का नहीं है। हमें लोग एक तरफ मर रहे हैं, लोग बहुत ज़्यादा पीड़ा में हैं, दुखी हैं लोग, तो हमें इस टाइम राजनीति नहीं करनी चाहिए। दिल्ली में ऑक्सीजन की कमी थी और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने, केंद्र सरकार ने मिलके हमारी मदद की, हम उनकी शुक्रिया अदा करते हैं। और अब अपने को सबको मिलके कोशिश करनी है कि वैक्सीन किस तरह से जल्दी से जल्दी ऑर्गेनाइज करें, लाएं, ताकि लोगों को।
भारत मौसम विभाग ने शुक्रवार को चक्रवात तौकते को लेकर के बड़ी चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि लक्षद्वीप क्षेत्र में एक दबाव बन गया है जो अगले चौबीस घंटों के दौरान एक चक्रवात में बदल जाएगा और गुजरात तट की ओर बढ़ जाएगा। I am D ने शुक्रवार को चेताया है कि अरब सागर में दबाव सत्रह मई को बहुत गंभीर चक्रवाती तूफान में बदल सकता है और एक दिन बाद गुजरात तट को पार कर सकता है। केरल में शनिवार को अलग अलग स्थानों पर बहुत भारी बारिश हो सकती है। रविवार और सोमवार को अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश होने के अनुमान जताए जा रहे हैं। राज्य सरकार ने राहत शिविर खोलकर निचले इलाकों में रहने वालों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया है। कोरोना महामारी में पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। अब भी वह भारत में आतंक फैलाने की पूरी कोशिश में लगा हुआ है। दरअसल एक तरफ पाकिस्तान भारत को कोरोना संकट में मदद देने की बात करता है तो दूसरी तरफ भारत को अस्थिर करने की पूरी कोशिश भी करता है। जम्मू कश्मीर के सांबा जिले में पाकिस्तान ने ड्रोन के माध्यम से हथियार भेजने की कोशिश की है और ये हथियार पॉलीथीन के पैकेट में बंद रखकर भेजे गए हैं, जिन्हें बी एस एफ के जवानों ने अपने कब्जे में ले लिया है। आज सुबह सांबा जिले से बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवानों ने पाकिस्तान से भेजी गई A K forty seven rifle, nine M M की राइफल और एक pistol magazine, pistol R D S पंद्रह और एक लकड़ी का फ्रेम जिसमें ड्रोन में रखे सामान को सपोर्ट मिल सके को बरामद कर लिया है। ये पूरा लश्कर पाकिस्तान की तरफ से ड्रोन के माध्यम से सांबा एरिया में गिराया गया है। इसके बाद से ही बी एस एफ एकदम अलर्ट हो गई है और हर छोटी बड़ी चीज पर नजर रखी है। तो कोरोना के खिलाफ जारी जंग में वैक्सीनेशन ने रफ्तार देने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने ग्लोबल टेंडर की ओर कदम बढ़ा दिया है। यूपी सरकार ने अभी कुल चार करोड़ वैक्सीन की डोज के लिए टेंडर निकाला है, जिसमें कई कंपनियों ने अपनी इच्छा जताई है। यूपी सरकार के टेंडर के प्री बिड चर्चा में कुल पांच कंपनियों ने हिस्सा लिया है। इसमें रूस की स्पुतनिक वी, फाइजर के partner doctor Reddy labs, Zydus Cadila, South Korea की एक कंपनी भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट शामिल हैं। फाइजर के प्रतिनिधियों ने कहा है कि उन्हें अभी भारत में अनुमति नहीं मिली है। वहीं जायडस की तरफ से बताया गया है कि उनका क्लिनिकल ट्रायल अभी चल रहा है और मंजूरी अगले महीने मिलने की उम्मीद है। हालांकि प्री बिड प्रक्रिया में हिस्सा लेने वाली कोविशील्ड बनाने वाली सीरम इंस्टीट्यूट ने कहा है कि उनके पास देश भर से ढेरों ऑर्डर लंबित हैं, ऐसे में टेंडर में हिस्सा लेना मुश्किल है। आपको बता दें कि टेंडर भरने की आखिरी तारीख इक्कीस मई है। बता दें कि यूपी सरकार पहले ही भारत बायोटेक की कोवैक्सीन, सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड के लिए पचास पचास लाख डोज का ऑर्डर दे चुकी है, लेकिन चार करोड़ नई डोज का ऑर्डर इससे अलग जारी किया गया है।
पूरे देश में कोरोना के जो आंकड़े हैं उनमें जो आंकड़ों की रफ्तार है थोड़ी थमती नजर आ रही है, लेकिन मौत का जो आंकड़ा है वो अभी भी तेजी के साथ बढ़ता नजर आ रहा है। लेकिन इन सब चीजों के बीच में उत्तर प्रदेश सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। वैक्सीनेशन को गति देने के लिए सरकार ने फैसला लिया है कि ग्लोबल टेंडर निकाला है, जिसमें पांच कंपनियों ने हिस्सा लिया। इस दौरान आपको ये भी बताते चले कि सभी वैक्सीनों को लेकर जो अलग अलग तरह की प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही है, उन सब के बीच में आज रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी भी भारत में आज पहली डोज उसकी लगाई जा चुकी है। आज ट्विटर पर उन्होंने अपनी इस बात की पूरी औपचारिक तौर पर घोषणा की, लेकिन साथ में उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से वैक्सीन को लेकर ये इजाजत दी गई है, टेंडर निकालने की बात कही गई है, उसको लेकर लोगों में उत्साह देखने को मिल रहा है। जिस तरीके से बीते कई दिनों से वैक्सीनेशन सेंटर्स पर भारी भीड़ उमड़ने को उमड़ रही थी और लोगों में जोश देखने को मिल रहा था, वहां पर वैक्सीन की कमी को देखते हुए अब योगी सरकार ने फैसला किया है कि कम से कम चार करोड़ डोज की उन्होंने नई डिमांड दी है। लेकिन इसमें चार करोड़ डोज डिमांड को अभी तक किसी एक कंपनी ने नहीं लिया है, लेकिन पांच जो कि आज बड़ी कंपनियों ने हिस्सा लिया था उनमें से धीरे धीरे ही आपस में तालमेल बना करके चार करोड़ डोज बनाने का काम शुरू किया जाएगा। लेकिन इन सब के बीच में उत्तर प्रदेश के कई ऐसे ग्रामीण इलाके हैं जहां पर आज भी चिंता व्यक्त करने वाली तस्वीरें सामने आ रही हैं। वहां की जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि ना तो उनका टेस्टिंग हो पा रही है, ना ही उनको वैक्सीनेशन में हिस्सा लेने का मौका मिल पा रहा है। इन सब चीजों के बीच में ग्रामीण क्षेत्र में लगातार बुखार और जुकाम की जो शिकायतें हैं लोगों के अंदर लगातार देखने को मिल रही हैं। बुलंदशहर, आगरा, मेरठ मंडल की अगर हम बात करें, वहां पर खासतौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में हर रोज कई ऐसे गांव हैं जहां पर एक से दो लोगों की जान जा रही है। लेकिन ये आंकड़े सरकार के आंकड़ों को जो लगातार जो आंकड़े सरकार देती है उनकी चुप्पी वहां पर साधते हुए वहां पर नजर आते हैं आंकड़े, क्योंकि जो सरकार के हैं उसमें जो लगातार बढ़ते संक्रमण के जो आंकड़े हैं वो कम होते नजर आते हैं। लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में जिस तरीके की आंकड़े सामने आते हैं वो सरकार के जो आंकड़ों को झुटलाने का काम करते हैं। लेकिन इन सब के बीच में जिस तरह की स्थिति फिलहाल ग्रामीण क्षेत्रों में वैक्सीनेशन को लेकर है उसको लेकर भी सवाल उठ रहे हैं, या कि साथ में योगी सरकार का दावा है कि जल्द ही ग्रामीण क्षेत्रों में भी और तेजी के साथ में वैक्सीनेशन को लेकर जो अभियान चलाया जाएगा। लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार कब तक ग्रामीण क्षेत्रों में और लोगों तक वैक्सीन मिल पाती है, ये देखना दिलचस्प होने वाला है। वीडियो जर्नलिस्ट करण मेहरा के साथ मोहित चौधरी, Anb News.
तो रामनगरी अयोध्या में राम जन्मभूमि परिसर के अस्थायी भवन में विराजमान रामलला को आज अक्षय तृतीया पर सुंदर वस्त्र धारण कराया गया और आरती पूजन के बाद मौसमी फल व व्यंजनों से भोग भी लगाया गया। हालांकि कोविड उन्नीस प्रोटोकॉल के कारण प्रसाद का वितरण नहीं किया जा सका। अक्षय तृतीया पर्व को लेकर के भगवान राम को विशेष वस्त्र तैयार कर पहनाए गए। यह वस्त्र सुप्रसिद्ध भजन गायिका अनुराधा पौडवाल ने देश के जाने माने खादी वस्त्र डिजाइनर मनीष त्रिपाठी से बनवाए हैं। यह वस्त्र खादी सिल्क ब्रोकेट से बनाए गए हैं। देर शाम यह वस्त्र डिजाइनर मनीष त्रिपाठी लेकर अयोध्या पहुंचे।
अक्षय तृतीया है। इस पावन अवसर पर मैं रामलाला को वस्त्र हम पूरे परिवार की तरफ से और देश की तरफ से भी मैं वस्त्र अर्पण करने जा रही हूँ। ये उस संस्था का बड़प्पन है कि उन्होंने ये एक्सेप्ट कर लिया है। वस्त्र अर्पित करते हुए यही प्रार्थना है हाथ जोड़ करके कि बहुत जल्द से जल्द रामलाला खुशहाली लाए इस देश में और ये जो कोरोना संक्रमण जो हुआ है इसे जल्द से जल्द ख़त्म कर दे। वो बहुत हो गया, अभी अब सहा नहीं जाता है। तो सारे देशवासियों की तरफ से मैं खास रामलला को ये प्रार्थना करती हूँ कि सभी को अच्छी सेहत बहुत जल्दी मिल जाए। नमस्कार।
पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा के हालात का जायजा लेने और प्रभावित लोगों से मिलने के लिए राज्यपाल जगदीप धनखड़ असम के अगोमानी इलाके पहुंचे हैं, जहां पीड़ित उनसे लिपट कर रोना लगा। राज्यपाल जगदीप धनखड़ आगोमानी इलाके के रनपगली कैंप में हिंसा से प्रभावित लोगों में मुलाकात की है और उन्हें हर संभव मदद का भरोसा भी जताया है। राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने कहा है कि लोगों के घर किस तरह से बर्बाद हुए, व्यापारी संसाधनों का क्या हाल किया गया है। जगदीप धनखड़ ने कहा कि प्रजातांत्रिक मूल्यों पर कुठाराघात हो रहा है, हम कानून व्यवस्था से दूर जा रहे हैं। इसकी शुरुआत हो चुनाव के दौरान ममता बनर्जी ने की थी, जब उन्होंने पहली बार जनता को चेतावनी दी थी कि केंद्रीय बल कब तक रहेंगे, उनके जाने के बाद कौन बचाएगा। मुझे उनसे इस तरह की उम्मीद नहीं थी। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने ईद के मुबारक मौके पर मुस्लिम बहुल क्षेत्र मालेरकोटला को जिला बनाने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने मालेरकोटला में नवाब शेर मोहम्मद खान की याद में पाँच सौ करोड़ की लागत से मेडिकल कॉलेज बनाने, लड़कियों के लिए बारह करोड़ की लागत के साथ कॉलेज बनाने, महिलाओं के लिए एक अलग से महिला पुलिस स्टेशन खोलने की घोषणा की है। इसके अलावा सीएम ने बस स्टैंड के निर्माण के लिए दस करोड़ रुपए देने का भी ऐलान किया है। बता दें कि मुस्लिम आबादी वाले मालेरकोटला की स्थापना चौदह सौ चौवन में हुई थी। मुख्यमंत्री के इस घोषणा से पंजाब में अब तेईस जिले हो जाएंगे। वहीं इस मौके पर मलेरकोटला में विधायक और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर रजिया सुल्ताना ने शहर को मिले उपहार के लिए उनका धन्यवाद किया है।
ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਅੱਜ ਦਾ ਅਹਿਮ ਦਿਨ ਹੈ, ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਨ ਹੈ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਾ ਦਿਨ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਡਮ ਰਜੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਜੀ, ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਹਰ ਹਾਲਤ 'ਚ ਇਸੇ ਸਰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਬਣਾਏ ਜਾਣਗੇ। ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭਾਵੇਂ ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਕਰਕੇ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਨਲਾਈਨ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਬਹੁਤ ਜਲਦ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ।
डी सी जी आई ने देश में दो से अठारह साल के बच्चों पर वैक्सीन के ट्रायल की मंजूरी दे दी है, जिससे देश को कोरोना की तीसरी लहर से बचाने में ज्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। वहीं medical expert doctor Swati Maheshwari ने बताया कि देश में बच्चों पर वैक्सीन के ट्रायल की मंजूरी से तीसरी लहर से आसानी से निपटने में मदद मिलेगी और बच्चों पर वैक्सीन के असर को भी परखा जाएगा। और क्या कुछ कहा डॉक्टर महेश्वरी ने, आपको सुनवाते हैं।
Phase two phase three trial करने की अनुमति दे दी गई है। जो भारत का सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी है उन्होंने इस तरह की अनुमति अब भारत की कोवैक्सीन को दिया है और अब दो साल से अठारह साल के बच्चों के बीच में इस वर्ग को लेकर के उनके ऊपर phase two phase three trial किया जाएगा और ये देखा जाएगा कि ये स्वदेशी वैक्सीन उनके लिए कितनी अच्छी है और कितनी सेफ है। देखा जाए तो पहले भी कोवैक्सीन ने ये ट्रायल बारह साल से ज्यादा उम्र के बच्चों में किया था और उसके नतीजे उनके पास हैं भी, और अब वो दो साल से अठारह साल के पूरे वर्ग को लेकर के भारत के तीन एम्स इंस्टीट्यूट पटना, नागपुर और दिल्ली में ये ट्रायल करेंगे, जिसमें पाँच सौ पच्चीस बच्चों को लिया जाएगा और उसके बाद अगर ये ट्रायल सक्सेसफुल रहता है तो फिर इस वैक्सीन को भारत में बच्चों के लिए भी स्वीकृति मिलने की संभावनाएं बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं। ये एक बहुत अच्छी खबर है क्योंकि जिस तरह से हम अब बात कर रहे हैं कि तीसरी लहर भारत में आ सकती है और वो बच्चों को ज्यादा संभावनाएं दिख रही हैं कि उनको प्रभाव।
कोरोना वैक्सीन को लेकर अमेरिका के शीर्ष संक्रामक रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एंथनी फाउची ने कहा है कि जब वैक्सीन की कमी हो तो ज्यादा लोगों को कम से कम वैक्सीन की पहली डोज मिले। इसके लिए पहली और दूसरी डोज के बीच की अवधि को बढ़ाना उचित अप्रोच है। इस देरी से वैक्सीन की प्रभावशीलता पर नकारात्मक असर होने की संभावना नहीं है। उन्होंने कहा कि भारत सबसे अच्छा वैक्सीन उत्पादक है, आपको अपने लोगों के लिए उन संसाधनों का इस्तेमाल करना होगा। यहां रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होते हैं।
ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਏ।
ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਇਹ ਵਰਸਾਇਆ ਹੋਇਆ ਨਗਰ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ। ਉੱਨੀ ਜੂਨ ਸੋਲਾਂ ਸੌ ਪੈਂਹਠ ਈਸਵੀ ਨੂੰ ਬਿਲਾਸਪੁਰ ਦੇ ਰਾਜਾ ਦੀਪਚੰਦ ਦੀ ਵਿਧਵਾ ਰਾਣੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਚੰਪਾ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੁੱਲ ਖਰੀਦ ਕਰਕੇ ਇਸ ਨਵੇਂ ਨਗਰ ਦੀ ਦਾਤਾਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਨੀਂਹ ਰੱਖੀ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਦੇ ਲਈ ਮਕਾਨ ਬਣਾਏ। ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਿੱਤਿਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਇਸ ਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾਏ।
ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁੰਦਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੁਭਾਇਮਾਨ ਹੈ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀਸਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਗਿਆਰਾਂ ਨਵੰਬਰ ਸੋਲਾਂ ਸੌ ਪਝੱਤਰ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀਸ ਭਾਈ ਜੈਤਾ ਜੀ ਪੜਾਅ ਦਰ ਪੜਾਅ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀਸਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। रुक कर लेते हैं अगली खबर का। पंजाब के लुधियाना के मानगढ़ गांव में एक तालाब में पांच बच्चों की डूब करके मौत हो गई है। आपको बता दें कि एक व्यक्ति डूब रहे बच्चों को बचाने के लिए तालाब में उतरा, मगर वह भी पानी में डूब गया और उसकी भी मौत हो गई है। पांचों बच्चों के शव बाहर निकाल लिए गए हैं। इस बीच सी एम इस घटना पर गहरा शोक जताते हुए मृतक बच्चों के परिवारों को पचास पचास हजार रुपए की मदद का ऐलान भी किया है। मरने वाले बच्चों में चार सगे भाई बहन थे। ये सभी मूल रूप से लखनऊ के गांव रेहटा के रहने वाले थे। इनके साथ डूबने वाला पांचवा बच्चा कलीम था, जो महज दस साल का था। कलीम उत्तर प्रदेश के जिला हरदोई के गांव संडीला की काशी राम कॉलोनी का रहने वाला था। उन्हें बचाने के चक्कर में डूबकर मरने वाला युवक बाईस वर्षीय राहुल था। सूचना मिलने पर पहुंची थाना कोमकला पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। उन्हें पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल स्थित शवगृह में रखवा दिया गया है। तो देश में कोरोना की दूसरी लहर ने जमकर तबाही मचा रखी है। ऐसे में भारत की मदद के लिए देश के मित्र देशों ने मदद का हाथ आगे बढ़ाया है। विश्व के अलग अलग देशों से भारत में चिकित्सा और ऑक्सीजन की व्यवस्था पहुंचाई जा रही है। वहीं कनाडा ने भी भारत के लिए मदद का हाथ आगे बढ़ाया है और देर रात कनाडा से एक विशेष फ्लाइट में चिकित्सा सहायता भारत पहुंची है। लुधियाना में प्रदेश कांग्रेस के चुनाव रणनीतिकार प्रशांत किशोर की आवाज में कांग्रेस नेताओं का विधानसभा चुनाव में टिकट दिलाने का झांसा देकर ठगी करने वाले गिरोह का मास्टरमाइंड को थाना डेहलों की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले भी गिरोह के दो सदस्यों को पकड़ा जा चुका है। सूत्रों के अनुसार पहले पकड़े गए रजत कुमार और राजेश कुमार जालंधर के आसपास के क्षेत्र के रहने वाले हैं। गौरतलब है कि गैंग के सदस्य बड़े स्तर पर अपना नेटवर्क चला रहे थे।
उनमें से एक प्रशांत किशोर की आवाज निकालकर कांग्रेस नेताओं से बात करता था। गिरोह ने मानसा की एक महिला नेता से भी ठगी की है। लुधियाना के एक बड़े नेता को भी इन लोगों ने फोन किया, लेकिन उसे पता चल गया कि यह प्रशांत किशोर ना होकर कोई धोखेबाज है। उसी नेता ने लुधियाना पुलिस को इस गिरोह की जानकारी दी थी।
आ, ये जो गैंग है ये तीन लोगों का गैंग है अभी तक जो हमने डिटेक्ट किया है। उसमें जो मेन किंग पिन था वो गौरव शर्मा था और इस गौरव शर्मा पे पहले पांच पर्चे हो रखे हैं, जिसमें से दो पर्चे राजस्थान में हो रखे हैं और इनके दो और मेंबर्स थे, रजत और भसीन करके दूसरा राकेश। तो उनमें से एक ये बनता था और दूसरा बंदा विधायक बनता था राजस्थान का, और उस ये ना ये ठगी मारते थे लोगों के साथ।
किस तरह की ठगी मारते थे, क्या बन के मारते थे और क्या टारगेट होता था?
दो हज़ार सत्रह में इन्होंने मिस्टर केजरीवाल जी सी एम दिल्ली बन के लोगों से बात करी है, पॉलिटिकल लोगों से, और और वहाँ पे लोगों को कहा कि आपको टिकट दिला देंगे जी, आपका पॉलिटिकल करियर चमका देंगे जी, वैसे करके ठगी मारी है। उसी तरह से फिर इन्होंने अब मिस्टर पी के बन के, प्रशांत किशोर जी बन के यहाँ पे लोगों के साथ ठगी मारी है कि आपको जी जी
कितने लोगों को इन्होंने कॉल किया और अब तक कितनी ठगी मारी?
अभी तक जो इनकी बातों से पता चला है, कुछ जो पॉलिटिकल लोग हैं जलंधर के, लुधियाना के, अमृतसर, संगरूर, दरबा, वहाँ के लोगों से ठगी डोरी मारी है लगभग।
कोरोना काल के बीच इस बार ईद उल फितर का त्यौहार मनाया जा रहा है। धर्मगुरु खालिद रशीद फिरंगी ने लोगों से अपील की है कि इस साल कोरोना महामारी को देखते हुए सादगी के साथ ईद मनाई जाए। मौलाना ने कहा कि ईद के दिन गरीबों और जरूरतमंदों का खास ख्याल रखें और उनकी मदद करें ताकि वो खुद को अकेला महसूस ना करें।
त्यौहार पूरे मुल्क में मनाया जा रहा है। मैं ईद उल फित्र की दिल की गहराइयों से तमाम लोगों को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ, लेकिन उसी के साथ साथ एक बार फिर से यही जोर देता हूँ इस बात पर कि जो कि कोविड का मामला पूरे मुल्क में फैला हुआ है, इसलिए कोविड प्रोटोकॉल पर पूरी तरीके से अमल किया जाए। हमारे यहाँ ईदगाह लखनऊ में भी जहाँ हर साल पाँच लाख से ज़्यादा का मजमा होता था, इस बार हम लोग सिर्फ पाँच लोग ही यहाँ पे नमाज अदा कर रहे हैं। लिहाजा मेरी सबसे यही अपील है कि जो लोग मस्जिद में रहते हैं वही पाँच लोग सिर्फ मस्जिदों में ईद की नमाज अदा करें, बाकी लोग घरों ही में नमाज अदा करें, घरों ही में ईद की खुशियाँ मनाएं और मोबाइल के ज़रिए से और सोशल मीडिया के ज़रिए से एक दूसरे को मुबारकबाद दें, जिससे कि इस बीमारी को फैलने से रोका जाए। और ये नमाज के बाद अल्लाह से इस बीमारी के ख़ात्मे के लिए ज़रूर और ज़रूर दुआ करें, न किसी के गले मिलें, न किसी से हाथ मिलाएं। और इस मौके पर।
कोरोना महामारी के अंतर्गत देश भर से ऑक्सीजन सिलेंडर और ऑक्सीजन की कमी की खबरें सामने आ रही हैं। ऐसे में हरियाणा सरकार ने door to door oxygen refilling की स्कीम शुरू की है, जिसके तहत अभी तक जिले भर में बीस से पच्चीस लोग इस स्कीम का लाभ उठा चुके हैं। अंबाला जिले में यह स्कीम आर टी ए अधिकारी गौरी मिड्डा की निगरानी में चलाई जा रही है। गौरी मिड्डा ने बताया कि इस स्कीम के तहत जिनके पास ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध हैं, उनके सिलेंडर को रिफिल किया जा रहा है। योजना का लाभ उठाने के लिए हरियाणा सरकार द्वारा जारी वेबसाइट पर लॉग इन करके जरूरी दस्तावेज अपलोड करने होंगे और इसके बाद जिला प्रशासन स्वयं उनके घर जाकर ऑक्सीजन सिलेंडर को रिफिल करेगा।
देखिए, ये एक ऑक्सीजन रिफिलिंग फैसिलिटी है। हरियाणा सरकार द्वारा एक पोर्टल स्टार्ट किया गया है, oxygen H R Y dot in. इस पे जो एप्लीकेंट है वो अपनी अर्ज़ी इसके ऊपर लगाता है और इसमें उसको पल्स ऑक्सीमीटर की जो उसकी रीडिंग है उसको अपलोड करना है और उसकी कोई अगर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन है तो वो उसको भी अपलोड करेगा। और इसके ऊपर हम जो नीड बेस्ड एनालिसिस है उसके ऊपर फिर उसको ऑक्सीजन उसके डोर स्टेप पे डिलीवर करवा रहे हैं। प्रेजेंटली ये रिफिलिंग फैसिलिटी है, लेकिन टाइम टू टाइम इसमें जो है जैसे जैसे हमें डायरेक्शंस मिलेंगी हम उस हिसाब से इसको इम्प्रूव भी करेंगे इसमें। और।
एक दिन के ठहराव के बाद पेट्रोल डीजल की कीमतों में आज एक बार फिर बढ़ोतरी की गई है। देश के चार बड़े महानगरों में पेट्रोल के दाम उनतीस पैसे तक और डीजल के दाम छत्तीस पैसे तक बढ़ाए गए हैं। इस दिनों दोनों जीवाश्म ईंधनों के दाम ऐतिहासिक उच्चतम स्तर पर हैं और रोज नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। दिल्ली में डीजल भी आज शुक्रवार की वृद्धि के बाद तिरासी रुपए प्रति लीटर के करीब पहुंच गया है, जबकि मुंबई में यह पहली बार नब्बे रुपए प्रति लीटर के पार निकल गया है। चेन्नई में पेट्रोल पहली बार चौरानवे रुपए प्रति लीटर से ऊपर पहुंच गया है।
बहुत असर पड़ता है हमारी जेब पे भी, बहुत असर पड़ता है। पहले हम टेन थाउजेंड का डलवाते थे महीने का, अब वही फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास चला गया क्योंकि रेट्स की वजह से।
हम्म
तो मतलब एक फैमिली मैन होता अगर सीट पे, हमें लगता है पीएम की सीट पे अगर फैमिली मैन होता तो थोड़ा सा वो देखता, फैमिलीज की हेल्प करते। बट इस वक्त जैसे वो नहीं सोच रहे, फैमिलीज के बारे में नहीं सोच रहे, तो it it's wrong ना।
हम्म
पहले जब सिक्सटी फाइव था पेट्रोल तो वो कहते थे कि सिक्सटी फाइव महंगा है जब कांग्रेस के टाइम पे था, अब हंड्रेड हो गया, अब हंड्रेड के टाइम पे कोई कुछ नहीं कह रहा।
बिल्कुल। क्या नाम है आपका?
अश्विन वर्मा।
सर, आम आदमी जेब में इतना असर पड़ रहा है कि उसके पास खाने तक के लिए पैसे नहीं है, पर पेट्रोल के लिए पैसे हैं। हमारी सरकार ये देख नहीं रही है, इतनी भुखमरी के होने के बाद, इतना कोरोना होने के बावजूद भी मतलब पेट्रोल तो अपना नाम रुकने का ले नहीं रहा है। डे बाय डे लोग भाई इतना परेशान हो गए हैं। अब मैं एक गरीब आदमी अपने काम देखूंगा या पेट्रोल देखूंगा, उसलिए पर जीवन से मुझे चलानी पड़ेगी ना सर। पर दिन में दिन मैं देख रहा हूँ कि मतलब पेट्रोल इतना सर पे जाकर छू रहा है, लेकिन कुछ नहीं कर सकते इसके लिए। हमारी सरकार इस बात को देख ही नहीं रही है, जो भी है। पर मैं।
परेशानी वैसे पैसा नहीं बची, इतनी पेट्रोल चल जाती है, इसमें तो पैसा खाने की तो पैसा नहीं, इसमें कहाँ से मैं।
हम्म पहले आप कितने का पेट्रोल डल जाते थे और आप कितने का डलवाना पड़ा?
यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होते हैं।
ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਏ।
ਸਮੂਹ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸੰਗਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਜੋ ਕਿ ਆਪ ਨਾਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਅਸਥਾਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੰਗਤ ਟੋਲਾ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਢਾਕਾ ਵਿਖੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਦਾਰੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਹ ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਅਸਥਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਹਿੰਦ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੋ ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਥੇ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਕੀਤਾ, ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਚਰਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖੜਾਵਾਂ ਜੋ ਮੇਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕਸ਼ਾਹੀ ਨੀਲ ਖੇਤ ਰੋਡ ਸ਼ਾਹਬਾਗ ਢਾਕਾ ਵਿਖੇ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਹੱਥ ਲਿਖਤ ਬੀੜ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਸੁਨਹਿਰੀ ਬੀੜ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕਸ਼ਾਹੀ ਵਿਖੇ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਹੈ। ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨਾਂ ਦੀ ਆ ਕੇ ਯਾਤਰਾ ਕਰੋ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਸਫਲਾ ਕਰੋ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
यात्रीगण।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। रुक कर लेते हैं अगली खबर का। जैसे ही पंजाब में बधाई का मौसम खत्म हुआ, किसानों ने फिर से दिल्ली के पंखों पर मार्च करना शुरू कर दिया है। काफिले के दौरान किसान झंडे लहरा रहे थे, जो बसों और अन्य वाहनों से निकल रहे थे। वो अपने साथ राशन से भरा वाहन भी लेकर जा रहे हैं। इस मौके पर बोलते हुए मोर्चा नेताओं ने कहा कि किसानों के संघर्ष को तेज करने के लिए एक बड़ा काफिला पहले ही दिल्ली के लिए रवाना हो चुका है। मोर्चा की महिला सदस्यों का कहना है कि जो लोग आज भी अपने घरों में बैठे हैं उनसे अनुरोध है कि वो दिल्ली चले जाएं, वरना निकट भविष्य में मोदी सरकार द्वारा आपके साथ बुरा व्यवहार किया जाएगा।
ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਰਸਤੇ 'ਚ ਅਗਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੇਖਾਂਗੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਦੋ ਦੋ ਹੱਥ ਕਰਨੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਡੇਰੇ ਲਾਣੇ ਪੈ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵੀ ਲਾ ਲਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਜੇ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਜਿਸ ਵੀ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੈ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹੁੰਚਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਤਿੰਨ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਥੋਪੇ ਹੋਏ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਾ ਕੇ ਹੀ ਮੁੜਨਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਚਾਹੇ ਜਾਨ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲੇ ਵਈਆਂ, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਪਰਵਾਹ ਸਾਨੂੰ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰਹਿਣਾ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਹੀ ਰਹਾਂਗੇ। ਬਾਕੀ ਡਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਘੁਰਕੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਡਰਾਣਾ, ਉਹ ਬਥੇਰਾ ਡਰਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਜੋ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਰੱਦ ਕੀਤੇ।
ਦੇਖੋ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਕਾਫਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਚੈਲੰਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਉਹਨੇ ਤਿੰਨ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹ ਵਾਪਸ ਨਾ ਲਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ BJP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਤਮ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ BJP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨੂੰ ਜੜੋਂ ਪੁੱਟ ਕੇ ਹਟਾਂਗੇ। ਇਸ ਲਈ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਆਪਣੇ ਤਿੰਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲਵੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾ ਸਾਡੇ ਭੈਣਾਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਹ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਆਪਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗਾ ਜਦ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਤਿੰਨੇ।
अमेठी में चुनावी रंजिश को लेकर दबंगों की ओर से एक परिवार पर हमला हुआ था, जिस पर कार्रवाई करते हुए जगदीशपुर पुलिस ने छह लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपियों से चार लग्जरी वाहनों के साथ पांच अंतर्राष्ट्रीय अत्याधुनिक हथियार भी बरामद किए हैं। बता दें कि दो दिन पहले जगदीशपुर कोतवाली क्षेत्र के सिंधिया गांव में मारपीट हुई थी, जिसमें तीन लोगों को गोली लगी थी। फिलहाल सभी घायलों का इलाज लखनऊ के ट्रामा सेंटर में चल रहा है। हरियाणा के फतेहाबाद शहर के हुड्डा सेक्टर में लॉकडाउन के दौरान स्पा सेंटर चलने की सूचना पर पुलिस ने छापेमारी कार्रवाई की है। पुलिस के पहुंचने के बाद करीब आधे घंटे के बाद शटर खोला गया। पुलिस ने करीब आधे घंटे की कार्रवाई के बाद स्पा सेंटर में मौजूद पांच महिलाओं सहित आठ लोगों को हिरासत में ले लिया है। पुलिस के द्वारा पकड़े गए सभी आरोपियों पर लॉकडाउन का उल्लंघन को लेकर मामला दर्ज किया गया है।
सूचना मिली थी जिस पर इसको चेक किया गया है, तो इन व्यक्तियों को हमने पकड़ा है। अब इनसे पूछताछ करेंगे। जैसे
अभी तक क्या कुछ संदिग्ध मिली है कुछ ऐसा इसमें सर?
आधे से अभी हो रहा है दो मिनट, अभी जांच करके आपको।
कितने लोग पकड़े कितने लोग हैं सर इसमें अभी तक?
इसमें ये पांच महिलाएं हैं और तीन जेंट्स हैं।
जी तो कार्रवाई कार्य जी।
वैश्विक महामारी कोरोना काल में मरीजों को आर्थिक रूप पर से परेशान करने के आरोप में निजी चिकित्सालय पर लगते रहते हैं, लेकिन यहां मरीज और तीमारदार के साथ मारपीट का आरोप लगा है। अयोध्या जनपद के निदान चिकित्सालय केंद्र के कर्मचारियों पर आरोप है कि इलाज कराने पहुंची बुजुर्ग महिला व उसके बेटों की पिटाई की गई है। विवाद केवल ओ पी डी में देखने पर नंबर को लेकर हुआ था। मौके पर पहुंचे पुलिस मामले की जांच कर रही है। वहीं बुजुर्ग महिला और उसके बेटे ने अस्पताल के सी सी टी वी फुटेज सार्वजनिक कराने की मांग उठाई है।
हमारा बच्चा पर्चा लेके गया, उससे कहा बाहर जाओ। हमारा लड़का आया, कहने लगा कि भैया हमारा नंबर आ गया है, हमको डॉक्टर को दिखाना है। उतने भी उसको जबरदस्ती ढकेल के बाहर कर दिया। फिर हमारा लड़का बोलने लगा, बोलते बोलते भैया हम अंदर बैठे थे, वहाँ से इसके ऊपर सरिया उठाया, हम आए, हमें मारिस, बच्चे को मारिस, हमारा ये लड़का बगल में इससे मारिस, एक पीली बुशर्ट पहने, एक नीली शर्ट पहने है।
आठ दस बारह।
हाँ।
हाँ, और एक एक कत्थई पहने है, एक और लंबा लंबा है, मास्क लगाए अंदर है। हैं हाँ, नंबर हाँ आ चुका था।
नंबर लगाने को लेकर वो नंबर हमारा आ चुका था, दसवां नंबर मेरा था।
हाँ।
हम यहाँ ओ पी डी में यहाँ बैठे थे तो देखा बाहर शोर हो रहा है, तो जब वहाँ दे, देखने के वहाँ बताने देखने समझने के गए तो अंदर जो है पांच छह लड़के आ गए थे। एक माता जी थी, माता जी भी सब लड़कों को मार पीट रही थी।
वो लोग मार रहे थे कि आप
वो लोग भी मार रहे थे। वो आ, ये जो है बचाव, हम लोग बचाव कर रहे थे ना, तो बचाव में माता जी भी थी और चार पांच लड़के सबको मार रहे थे।
ये लोग वो लोग तो आरोप लगाए कि लाठी डंडे से मारा गया उन लोगों को, सरिया से।
लाठी डंडे से कहाँ मारा गया? मारा किसी नहीं गया, लेकिन वो लोग पाँच छः सात लोग प्लान करके ही आए थे मारने के लिए।
वो तो बोले कि नंबर लगाने को लेकर मारपीट हुई है, हमारा नंबर पड़ रहा है।
नंबर ले नंबर तो उनका लगा था, बिल्किस नाम था, सात नंबर पाए दिखाने के लिए, अभी तक आई नहीं वो।
बंगाल में चुनाव नतीजों के बाद से हिंसा की घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही हैं। शुक्रवार को बांकुड़ा से BJP सांसद डॉक्टर सुभाष सरकार की गाड़ी पर ईंट व पत्थरों पर हमला किया गया। घटना के समय सांसद सरकार गाड़ी में ही मौजूद थे। हालांकि BJP सांसद सुरक्षित हैं, लेकिन उनकी गाड़ी को काफी नुकसान पहुंचा है और शीशे भी टूट गए हैं। BJP ने इस हमले के लिए सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं पर आरोप लगाया है। सांसद ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। घटना के संबंध में BJP सांसद सरकार ने बताया है कि वह जब अपने संसदीय क्षेत्र में पातालखुड़ी गांव की ओर जा रहे थे, तभी पीछे से बाइक और स्कूटर पर सवार कई लोगों ने उनकी गाड़ी को लक्ष्य बनाकर ईंट व पत्थर फेंके। उन्होंने आरोप लगाया कि तृणमूल के लोगों ने हमला किया है।
রাজনৈতিক সন্ত্রাস চলছে, তারই একটা অংশ এই হামলা। এবং বাঁকুড়াতেও BJP র কার্যকর্তা, নেতা, কর্মী সবাইকে ভয় খাওয়ানোর জন্য এই হামলা হয়েছে। তো এই হামলা করে তো।
देश में कोरोना के चलते दूसरी लहर के कारण तबाही जारी है। हालांकि पिछले कुछ दिनों में कोरोना के मामलों में थोड़ी सी कमी दर्ज की गई है। बीते चौबीस घंटे में भी भारत में कोरोना वायरस के कुल तीन दशमलव चार दो लाख केस दर्ज किए गए हैं, जो हाल ही के दिनों में कुछ कम है। चिंता की बात यह है कि अभी भी मौतों का आंकड़ा चार हजार के करीब ही है। राजधानी दिल्ली में भी कोरोना के नए मामलों में कुछ कमी देखने को मिली है, लेकिन दिल्ली में बीते दिन दस हजार से कुछ ही ज्यादा केस दर्ज किए गए हैं, जबकि तीन सौ आठ लोगों की मौत हुई है। दिल्ली में अब एक्टिव केस की संख्या भी अस्सी हजार से कम हो गई है, जबकि सरकार के मुताबिक ऑक्सीजन की खपत भी कम हुई है। तो उधर हरियाणा सरकार कोरोना वायरस संक्रमण से निपटने के लिए हर संभव मदद कर रही है। इसी कड़ी में सरकार ने कोविड उन्नीस की रोकथाम, उपचार तथा उससे बचाव की ड्यूटी के दौरान संक्रमित होने से मृत मेडिकल विभाग के कर्मियों को पचास लाख रुपए देने की घोषणा भी की है। स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने और क्या कुछ कहा, आपको सुनवाते हैं।
का जो कुर्बानी है उसकी कोई कीमत नहीं अदा की जा सकती।
ऐसे समय में जब कोई कोरोना मरीज के पास तक नहीं जाना चाहता, जो मेडिकल स्टाफ, कोरोना वॉरियर्स उनकी देखरेख कर रहे हैं और देखरेख करते हुए अगर किसी मेडिकल स्टाफ की जान जाती है तो सरकार ने पचास लाख रुपया देने की घोषणा की हुई है। उसी प्रकार से बहुत सारे पुलिस कर्मचारियों की भी जान गई है, उनको तीस लाख रुपया सरकार ने घोषणा की हुई है। नहीं, सभी गांव के लिए हमने बहुत व्यापक योजना तैयार की है। सभी गांव में हम कोरोना केयर सेंटर बना रहे हैं, वहाँ पर बाकायदा टीम बैठेगी। पांच लोगों की टीम बनाई है जो घर घर जाएगी और जनरल चेकअप करेगी। अगर किसी में कोरोना के सिम्टम पाए जाते हैं तो उसका बाकायदा टेस्ट किया जाएगा और फिर जैसी उसकी बीमारी होगी उस हिसाब से उसका उपचार कराया जाएगा। गांव में तो लोग तैयार हैं, गांव में कोई दिक्कत नहीं आ रही है। दिक्कत आ रही है केवल जो धरने पर हरियाणा के बॉर्डर पर बैठे हुए लोग हैं। मैंने उनके लिए भी स्वास्थ्य विभाग की टीमें भेजी थी और वहाँ पर अधिकारियों से उनके नेताओं की मीटिंग भी कराई थी राई रेस्ट हाउस में, जिसमें उन्होंने टेस्ट कराने से साफ इनकार कर दिया और वैक्सीनेशन के लिए भी कहा कि तुम अपना कैंप लगा दो, पर हम किसी को नहीं कहेंगे, कोई कराना चाहेगा तो वैक्सीनेशन करा लेगा। दस दिन से ज़्यादा हो गए, केवल उन्नीस सौ लोगों ने अभी तक वैक्सीनेशन करवाई है। तो मेरी उनसे फिर अपील है कि ये बीमारी है, ये एक दूसरे से दूसरे को फैलती है, अपनी ज़िंदगी को भी खतरा है, दूसरों की ज़िंदगी को भी खतरा है, इसलिए उनको टेस्ट करवाने चाहिए। नहीं, सरकार ने अब टाइम उसका एक्सटेंड कर दिया और शुरू में ही जब ये कोविशील्ड बनी थी तो तब भी उन्होंने कहा था कि ये जितना ज़्यादा टाइम के बाद बूस्टर डोज लगाई जाएगी उतनी इसकी एफिकेसी ज़्यादा होगी। तो अब आई सी एम आर ने डिसाइड कर दिया कि इसकी चार या छः हफ्ते बाद दूसरी डोज।
मुंबई में सख्त लॉकडाउन है, घरों से बाहर निकलने पर पाबंदी है, सार्वजनिक रूप से त्योहारों को मनाने पर पाबंदी लगाई गई है। उसके बाद भी बीती रात मुंबई के कुरला मोहम्मद अली रोड इलाकों में भारी भीड़ देखने को मिली। मोहम्मद अली रोड और कुरला के कसाई वाड़ा कुरैशी नगर इलाके में रात भर दुकानें खुली रहीं, लोगों की भारी भीड़ लगी रही। सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां जमकर के उड़ाई गईं। इन भीड़ में ज्यादातर ऐसे लोग भी हैं जो बिना मास्क के घूम रहे हैं। इनके अंदर ना तो कोरोना का खौफ है और ना ही प्रशासन का डर। अब ऐसे में अगर कोई एक व्यक्ति भी संक्रमण होगा तो वह कोरोना की चैन को कितनी रफ्तार देगा, इसका परिणाम आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा। हरियाणा के पलवल में फेसबुक पर हुई दोस्ती एक युवती को उस समय महंगी पड़ गई जब वह अपने दोस्त के बुलाने पर उससे मिलने होटल पहुंच गई, जहां से पीड़ित का अपहरण कर लिया गया और कई लोगों ने मिलकर युवती के साथ गैंगरेप भी किया। पीड़िता की तबीयत खराब होने पर आरोपी उसे कार में बदरपुर बॉर्डर पर छोड़कर फरार हो गए। हसनपुर थाना पुलिस ने पीड़िता के शिकायत पर तीन नामजद और बीस से बाईस अन्य आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। एक आरोपी को गिरफ्तार भी किया है। बाकी आरोपी फिलहाल फरार बताए जा रहे हैं।
ये पहले अपने माँ बापों से अनबन करके दिल्ली में रही, फिर दिल्ली से बदरपुर रही, फिर इसकी दोस्ती एक सागर नाम के लड़के से फेसबुक के माध्यम से इसकी दोस्ती हो गई। इसको फ़ोन करके तीन चार तारीख को इसको बुलाया और फिर इसको अपने ट्वेल्व पे लेके गया। फिर वहाँ जो गांव के और भी बच्चे आ गए थे और इसको जो है फिर हमारे पास परसों ही हमारे पास दरखास्त देने के लिए आई है अपने वकीलों के साथ। हमने इसकी प्राथमिकता दर्ज करी है और हमने जो जांच के दौरान एक मुख्य आरोपी जो सागर जिसने इसको बुलाया था, जो इसे छोड़ के गया था, उसको हमने अरेस्ट किया है और सच्चाई जो है हम
तो कितने समय से ये टाई अप में थे लड़के लड़कियां?
ये करीब तीन चार महीने से थे। ये शादी के लिए कह रही थी कि मैं तुझसे शादी करूंगी, ये इसने बोला था। शादी के लिए इसने हाँ भी भर दी थी, मगर फिर इन्होंने जो है शादी के लिए मना कर दिया। तो
बताया गया कि जंगलों में ले जाया गया होटल से अपहरण करके।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। गांव रामगढ़ में लेके गया था अपने ट्वेल्व पे, फिर उधर उसका भाई आ गया समुंदर, वो फिर लेके गया उसके दोस्त।
बिहार में कोरोना पॉजिटिव शवों के अंतिम संस्कार को लेकर हो रही परेशानी पर सरकार का ध्यान गया है। राज्य सरकार ने नगर निगम को निर्देश दिया है कि कोरोना से मारे गए लोगों का अंतिम संस्कार निगम अपने खर्च पर करेगा। इस बीच गया में कोरोना पॉजिटिव शवों का अंतिम संस्कार करवाया जा रहा है। शवों के अंतिम संस्कार में हो रही परेशानियों के चलते ये अहम फैसला लिया गया था। खासकर लकड़ी नहीं मिलने की वजह से लोग परेशान हो रहे थे। विभिन्न अस्पतालों में कोरोना से मारे गए लोगों के अंतिम संस्कार में कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। इसका मुख्य कारण मृतक के परिजनों को सहयोग नहीं मिलना और आर्थिक तंगी है। इसे देखते हुए नगर निगम को नागरिक सुविधा मद से अंतिम संस्कार का खर्च उठाने को निर्देश दिया गया है।
ही हैं। आज प्रैक्टिकल वेब में सैनिटाइजिंग फॉगिंग नियमित शाम का बेला करने के पहले हम लोग घाट पर पहले भी आए थे, आज फिर आया श्मशान घाट पर। वो लाश बेलागंज से आया हुआ है, कोविड पॉजिटिव है, जो सामने निष्पादित हो रहा है। ये लाश जो है सामने जो जल रहा है, ये गया नगर निगम क्षेत्र का पटवा टोली राजू पटवा जी का है। इन ने आकर के मैं उनकी प्रशंसा करता हूँ और दिल से सम्मान करता हूँ और उनसे प्रेरणा लेता हूँ और समाज को भी प्रेरणा लेना चाहिए। उनकी पत्नी आके मुखाग्नि दी है दूर से प्रोटोकॉल के हिसाब से। ऐसा नहीं कि कोरोना में संलिप्त हो जाना है, लेकिन मानवता को जिंदा रख के प्रोटोकॉल का पालन करके कम से कम इसको जिंदा रखना है। अब ये सारा लकड़ी का बंदोबस्त और व्यवस्था यहाँ रखी गई है, चारों तरफ ये लकड़ी है, सामने में पीताम्बरी है, ये सारी दुकानें हैं, चंदन है, जो भी आवश्यक वस्तुएं हैं दाह संस्कार के लिए वो यहाँ पर रखा हुआ है। इसका रेट नगर निगम के द्वारा फिक्स किया गया है, एक मन लकड़ी छह सौ रुपये, उसके बाद जो है सो दो हजार जो इसको डिस्पोजल होता है उसके लिए, और उसके बाद आ, यहाँ पे अन्य चीज़ों के लिए कुल मिला के नौ हजार रुपया नगर निगम कोविड से कोई भी डेथ होने पर गया नगर निगम के द्वारा हिंदू रीति रिवाज से एक पैसा उनको कुछ भी नहीं लगाना है, कपड़ा से लेके उतरी से लेके सारे चीज बंदोबस्त यहाँ पर व्यवस्था की गई है। और जो मुस्लिम परिवार है उनका जो खर्च आता है वो दो सौ रुपया उसमें कम आता है, अट्ठासी सौ रुपया उनको नगर निगम द्वारा दी जा रही है। अब इसका कारगर और practical on spot zero ground level पर हो रहा है कि नहीं, वो देखने के लिए आज हम सामूहिक लोग से यहाँ आए हैं। यही एक।
बिहार लॉकडाउन के कारण कोरोना संक्रमितों की संख्या में काफी कमी आई है। लॉकडाउन और कुछ दिन जारी रहेगा तो संक्रमण की रोकथाम करने में काफी आसानी होगी। कोरोना ने अब तक कई लोगों की जिंदगी ले ली है और इसके बावजूद लोग लापरवाह बनकर घूम रहे हैं। जहां देखो वहीं भीड़, सब्जी मंडी, स्टेशन, बस स्टैंड जगहों पर लोग लापरवाह दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि मंडी में लोग सब्जी खरीदने नहीं बल्कि कोरोना खरीदने जा रहे हैं। मंडियों में कई लोगों के चेहरों पर मास्क नहीं था। खरीदार ही नहीं बल्कि दुकानदार भी मास्क नहीं लगाए हुए थे। सब्जी खरीदने के लिए सुबह से ही लोगों की भारी भीड़ लग जाती है, मानो कोरोना का डर ही खत्म हो गया हो। बेपरवाह होकर लोग मास्क भी नहीं पहनते हैं और इस लापरवाही के कारण लोग अपनों को मुसीबत में डाल सकते हैं या खुद कोरोना के शिकार हो सकते हैं। तो वहीं पटना जंक्शन पूर्व कोरोना की जांच के दौरान लोग कोरोना की गाइडलाइन को भूल गए और ऐसे में आशंका है कि इस भीड़ में किसी संक्रमित के संपर्क में आने पर अन्य लोग भी बीमार पड़ सकते हैं। हालांकि पुलिस मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी निभा रही है।
देखिए, कुछ तो माने सुधार हुआ है, लेकिन कुछ ऐसा है कि कम से कम दस बीस परसेंट ऐसे बिना काम के कहेंगे कहाँ जा रहे हैं तो मटन लाने जा रहे हैं, जबकि मटन उनके बगल में मिल रहा है, वहाँ नहीं जा रहे हैं, घूमने के ख्याल से आते हैं। उनको हम लोग फाइन करते हैं। लॉकडाउन में जो निकलते हैं, आदेश का उल्लंघन करना, उसका हम फाइन कर देते हैं, चालान देते हैं। बहुत को प्रयास करते हैं, उसको देखते हैं कि हाँ दवाई लाने जा रहे हैं, कोविड सुई लाने लेके लगवा के आ रहे हैं, तो देख के परख के हम लोग छोड़ते हैं। हाँ, चेकिंग से करते हैं। सुबह छः बजे से लेके दो बजे तक हम करते हैं।
तो आज ईद का त्यौहार मनाया गया और मुस्लिम समाज के लोगों ने ईद की नमाज अपने अपने घरों में पढ़ी। इसे मीठे ईद भी कहा जाता है। आज के दिन पटियाला सांसद परनीत कौर ने भी समाज के लोगों को ईद मुबारकबाद दी। मुस्लिम भाई शेर खान ने कहा कि आज ईद का त्यौहार है और हमें बहुत खुशी है कि पटियाला सांसद परनीत कौर ने वीडियो कॉलिंग द्वारा हमसे बात भी की और मुबारकबाद दी। हाँ तक कि चालीस साल पुरानी हमारी जो कब्रिस्तान की जगह थी वह भी हमें देगी।
ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਮਿੱਠੀ ਈਦ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਤੀਹ ਰੋਜ਼ੇ ਐਤਕੀ ਪੂਰੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਤੀਹ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਈਦ ਹੋਈ ਸੀ। ਤਾਂ ਈਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਈਦਗਾਹ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਕੋਵਿਡ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੀ ਲੋਕਡਾਊਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਸੀ ਨਮਾਜ਼, ਐਤਕੀ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ, ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੰਦਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ।
यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होते हैं।
जब तक आवश्यक न हो घर से न निकलें। हाई रिस्क कैटेगरी से जुड़े हुए लोग जैसे दस साल से कम उम्र के बच्चे, साठ साल से अधिक उम्र के बुजुर्ग, गर्भवती महिलाएं, एक से अधिक बीमारियों से ग्रस्त व्यक्ति व कमजोर इम्यूनिटी वाले लोग घर से बाहर न निकलें। बगैर मास्क के घर से बाहर बिल्कुल न निकलें।
अनावश्यक भीड़ भाड़ वाली जगह पर न जाएं। व्यापारी गण मास्क एवं ग्लव्स का इस्तेमाल जरूर करें। कार्यालयों में कर्मचारियों को शिफ्ट में बुलाएं। एक बार में आधे से अधिक कर्मचारियों को न बुलाया जाए। फील्ड में तैनात अधिकारी एवं कर्मचारी मास्क एवं ग्लव्स जरूर पहने। स्वच्छता, सैनिटाइजेशन एवं फॉगिंग नियमित रूप से कराई जाए और कंटेनमेंट जोन को सख्ती से लागू किया जाए। रात्रि कर्फ्यू का पालन करें। कोरोना की लड़ाई में शामिल योद्धाओं का सहयोग एवं सम्मान करें। कोरोना की लड़ाई के लिए आवश्यक जीवन रक्षक दवाओं एवं ऑक्सीजन इत्यादि का अनावश्यक भंडारण न करें। अफवाहों से बचें। अठारह वर्ष से अधिक आयु के नागरिक एक मई दो हज़ार इक्कीस से निशुल्क टीकाकरण करा सकेंगे। आइए टीकाकरण के इस महाअभियान में हम सभी अपना योगदान दें। अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से पंजीकरण शुरू। घबराने की नहीं है बात, सरकार खड़ी है साथ।
हक की बात दोपहर बारह बजे सिर्फ A N B news पर।
रुक कर लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। उत्तर प्रदेश से इस वक्त की बड़ी खबर, चित्रकूट जेल हत्याकांड का मामला, जो जेल हत्याकांड मामले में एक्शन में योगी। तो उत्तर प्रदेश से इस वक्त की बड़ी खबर, जेलर और जेल अधीक्षक को निलंबित किया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर, जेल हत्याकांड मामले में योगी सरकार एक्शन में दिखाई दे रही है। तो उत्तर प्रदेश से इस वक्त की बड़ी खबर, चित्रकूट जेल हत्याकांड का मामला, जिसमें उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है। जेल हत्याकांड मामले में एक्शन में दिखी है योगी सरकार और एक्शन लेते हुए जेलर और जेल अधीक्षक दोनों को निलंबित कर दिया है। तो चित्रकूट जेलर और जेल अधीक्षक को निलंबित कर दिया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने। जेल हत्याकांड मामले पर यह बड़ी कार्रवाई की गई है। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार द्वारा चित्रकूट जेल हत्याकांड मामले पर यह बड़ी कार्रवाई की है उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने। तो जेल हत्याकांड मामले में एक्शन में योगी सरकार दिखी, जिसके बाद जेलर और जेल अधीक्षक दोनों को निलंबित कर दिया गया।
ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। पंजाब के फतेहगढ़ साहिब में बाबा बंदा सिंह बहादुर अंतर्राष्ट्रीय फाउंडेशन में अपने अध्यक्ष कृष्ण कुमार बाबा के नेतृत्व में गुरुद्वारा श्री ज्योति स्वरूप में सरहिंद फतेह दिवस मनाया गया। इस दौरान कथावाचक भाई गुरप्रीत सिंह और ग्रंथी भाई सुरजीत सिंह को सम्मान भी किया गया। खबर यूपी के औरैया से है, जहां डी एम के आदेश पर कोरोना वैक्सीनेशन बढ़ाए जाने के लिए एस डी एम स्तर से मीटिंग कर भले ही निर्देश दिए जा रहे हों, लेकिन जमीनी हकीकत ये है कि ग्रामीणों में अभी भी जागरूकता का अभाव है, जिसकी बानगी विधूना कोतवाली के रुरुकुला गांव में देखने को मिली, जहां वैक्सीनेशन के लिए गई स्वास्थ्य विभाग की टीम से ग्रामीणों की झड़प हो गई और इस दौरान कुछ महिलाओं ने अपने हाथों में ईंट लेकर टीम को भगाने की कोशिश भी की। दरअसल ग्रामीणों में वैक्सीनेशन को लेकर तरह तरह की धारणाएं बनी हुई हैं, जिसके चलते ग्रामीण वैक्सीनेशन नहीं करवा रहे हैं। जिसके बाद सी एच सी अधीक्षक अछल्दा डॉक्टर सिद्धार्थ ने ग्रामीणों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन ग्रामीण नहीं माने और टीम को वहां से फौरन लौटना पड़ा। वहीं एस डी एम बिधूना ने वैक्सीनेशन बढ़ाने को लेकर बताया है कि मीटिंग कर निर्देश दिए गए हैं।
रूरू कला गांव में स्वास्थ्य टीम गई थी और निगरानी समिति के भी लोग गए थे वहाँ पे, और जा कर के वहाँ पर लोगों को समझाया गया कि पैंतालीस साल से ऊपर के जितने भी लोग हैं सभी लोग वैक्सीन लगवाएं। लेकिन उन लोगों के अंदर एक गलत अफवाह है कि वो लोग वैक्सीन से बचना चाह रहे थे, लेकिन एक स्वास्थ्य टीम और निगरानी टीम ने काफ़ी उनको समझाया। काफ़ी उनको समझाने के बाद कुछ लोगों द्वारा वैक्सीन लगवाया गया है, लेकिन अधिकांश लोगों द्वारा वैक्सीन नहीं लगाई लगाई गई है। उन सबसे मेरा अपील है कि वैक्सीन से ही कोरोना को भगाया जा सकता है। कोरोना के रोकथाम के लिए रामबाण के रूप में वैक्सीन है, इसलिए सभी से निवेदन है कि सभी लोग वैक्सीन लगवाएं। पैंतालीस साल के प्लस के जितने लोग हैं वो सभी लोग अपने सी एस सी या पी एच सी सेंटर पर जाकर वैक्सीन लगवाएं।
सब टीम से कुछ अपशब्द भी बोले गए हैं।
नहीं, असभ्य नहीं, थोड़ा सा।
यूपी के डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा के प्रभार वाले जिले रायबरेली के गेगासो गंगा घाट से विचलित करने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। दरअसल कोरोना महामारी के दौरान सैकड़ों मृतकों के शव गंगा नदी के रेत के ऊपर ही दफन कर दिए गए। भारी संख्या में गंगा नदी के रेत में दफन किए जा रहे शवों को लेकर अब ग्रामीणों में काफी आक्रोश देखा जा रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि रात में कुत्ते शवों को खाते भी हैं। इसके साथ ही शवों की दुर्गंध से लोगों का जीना मुहाल हो गया है। रेत के ऊपर दफन किए जा रहे इन शवों को प्रशासन नजरअंदाज कर रहा है। गंगा घाट के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। प्रतिदिन दर्जनों शव गंगा घाट पर पहुंच रहे हैं और लोग गंगा रेत में ही शवों को दफनाकर चले जा रहे हैं। तस्वीरें देखकर ये रूह कांप जाती है।
जो समाचार में आ रहा है ये संज्ञान में आया है और यहाँ पे बेदासू घाट जो हमारा गंगा नदी के किनारे है, वहाँ पे कुछ लाशों को देखने की जो भ्रामक खबर फैलाई जा रही है, इस संबंध में उप जिलाधिकारी लालगंज स्वयं क्षेत्राधिकारी और थानाध्यक्ष के साथ मौके का निरीक्षण किया गया और वहाँ के लोगों से भी जानकारी दी गई जो घाट पर रहते हैं। ऐसी कोई भी।
पंजाब के स्वास्थ्य मंत्री द्वारा कुछ दिनों पहले एक बयान जारी किया गया था कि गांव के लोग कोरोना टेस्ट लेने से परहेज कर रहे हैं और जब स्थिति बिगड़ती है तो वो सतर्क हो जाते हैं। इसके बाद स्वास्थ्य टीमों का गठन किया गया और उन्होंने टीमों को ग्रामीणों के कोरोना का परीक्षण करने के लिए गांवों में जाने का निर्देश भी दिया। लेकिन गुरदासपुर के गांव में बार बार टीमों द्वारा गांव के सरपंच से संपर्क किया जाता है, लेकिन ग्रामीणों के लिए नहीं पहुंचते हैं। गांवों में अभी भी जागरूकता की जरूरत है।
ਟੈਸਟਿੰਗ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਇੱਦਾਂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਦਸ ਮਿੰਟ ਕਰਾਈ ਸੀ ਅਤੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਕਰਾਈ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਆਏ ਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਟੈਸਟ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਇਹ ਟੈਸਟਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਖੁਦ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਖੁਦ ਹੀ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ ਅਤੇ ਆਪ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਮਝਣੀ ਪੈਣੀ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਟੈਸਟ ਕਰਾਈਏ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਭਿਆਨਕ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚੀਏ, ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਭਰੋਸੇ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਇੱਕ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਆ। ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸੰਭਲ ਗਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰਨਾ ਆ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਹਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਆਪੋ ਵਿੱਚ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਫਿਰ ਰਹੇ ਆ, ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਭ- ਭਿਆਨਕ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਛੁਟਕਾਰਾ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਆਪਣੇ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਮਾਸਕ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖੀਏ।
ਕੋਈ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟਾਂ ਵਗੈਰਾ ਕਰਵਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ, ਪਿੰਡ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਟੀਮ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਈ ਹੈ?
ਅਤੇ ਹਾਂ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕੀਤਾ ਵੀ ਟੀਕੇ ਲਵਾਓ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਟੈਸਟਿੰਗ ਕਰਾਓ, ਲੇਕਿਨ ਲੋਕ ਘੱਟ ਹੀ ਨਿਕਲਦੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖੌਫ ਹੈ ਕੋਈ।
ਵੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਭਿਆਨਕ ਆ। ਇਹਦਾ ਰੂਪ ਤੇ ਵਾਕਿਆ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਵੀ ਧਾਰਿਆ ਪਿਆ, ਹੋਰ ਵੀ ਧਾਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਫੋਨ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਕਿਤੋਂ ਆ ਗਿਆ, ਕਦੇ ਬੀ ਡੀ ਓ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰੋਂ ਆ ਗਿਆ, ਕਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸਕੂਲ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਪਰ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜੇ ਕੋਈ ਇੰਨੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਟੈਸਟ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਟੈਸਟਿੰਗ ਆ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਰਾਓ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵੈਕਸੀਨ ਆ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਲਵਾਓ। ਇਹ ਆਪਣੇ
ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਅਣਗਹਿਲੀ ਖਤਰਨਾਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਲੋਕਾਂ ਲਈ।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਭਿਆਨਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਗੌਰ ਨਾਲ, ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟ ਨਾਲ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਵੇਖੋ, ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ 'ਚ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਬੜੀ ਬੜੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕਰਾ ਬੈਠੇ ਹਾਂ।
ਸਰ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ, ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਵੀ ਗਏ ਆ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਸਵੇਰ ਦੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਡੇਲੀ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੈਂਪ ਲੱਗਦਾ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਘਰ ਘਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗਲੀ ਮੁਹੱਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਆਣ ਕੇ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਵਾਓ, ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਮਾਰੀ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਭਿਆਨਕ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਆ।
ਫਿਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕਰਾਈ ਦੀ ਆ, ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੋਕੀ ਕਿਉਂ ਖੱਬੇ ਸੱਜੇ ਦੀਆਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਾਂ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲਾਈਟਲੀ ਲੈ ਰਹੇ ਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਟੀਮਾਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਮਝਣੀ ਚਾਹੀਦੀ?
ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਸਰ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹੀ ਹੋਣਾ, ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਗੱਲ।
पंजाब में ऑक्सीजन की कमी को देखते हुए बरनाला में तकरीबन पचास लाख की लागत से ऑक्सीजन प्लांट लगाया जा रहा है। यहां पाइपलाइन के माध्यम से ऑक्सीजन की सप्लाई होगी और खाली सिलेंडरों को भी यहां भरा जाएगा। इस ऑक्सीजन प्लांट में ऑक्सीजन की मात्रा छह मीट्रिक टन होगी और यह प्लांट आने वाले दो हफ्तों में बनकर तैयार हो जाएगा। बता दें कि देश में इस समय कोरोना महामारी के प्रकोप के चलते ऑक्सीजन की भारी कमी की गई है और जिसके कारण प्रशासन अब ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन प्लांट लगाने पर विचार कर रहा है।
ਇਹ ਜੀ ਬਰਨਾਲਾ ਵਿਖੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆਕਸੀਜਨ ਰੀਫਿਲਿੰਗ ਦਾ ਕੋਈ ਪਲਾਂਟ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਕੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਿਲੰਡਰ ਭਰਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਸੀ। ਸਾਨੂੰ ਵੀਹ ਵੀਹ ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਖਾਲੀ ਸਿਲੰਡਰਾਂ ਨੂੰ ਭਰਾਉਣ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਕੋਵਿਡ ਆਈਸੋਲੇਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਹੈ, ਇਸ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਆਕਸੀਜਨ ਦਾ ਪਲਾਂਟ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਈਓਐਲ ਦੁਆਰਾ। ਇਹਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਜ਼ੀਰੋ ਪੁਆਇੰਟ ਛੇ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਟਨ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰੀਬ ਸੱਤਰ ਸਿਲੰਡਰ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਚੌਵੀ ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ ਭਰੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਰਾਹਤ ਮਿਲੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਨੇ ਤੇ ਪਲਾਂਟ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਾਈਪਲਾਈਨਸ ਵੀ ਵਿਛਾ ਵਿਛਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਇੱਕ ਸਿਲੰਡਰ ਦੀ ਵੀ ਰੀਫਿਲਿੰਗ ਹੋਏਗੀ। ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਸਾਡਾ ਪਲਾਂਟ ਦੋ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਤਿਆਰ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟਲੀ ਵਿਦਆਊਟ ਲੀਕੇਜ ਆਪਾਂ ਸਿਲੰਡਰ ਰਾਹੀਂ ਬਿਹਤਰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਪਾਈਪ ਰਾਹੀਂ ਉਹਦੇ।
हरियाणा सरकार की ऑक्सीजन की होम डिलीवरी के फैसले का असर अब गांव-गांव तक दिखने लगा है। उपायुक्त धीरेन्द्र खड़गटा ने जानकारी देते हुए बताया कि मरीजों को घर पर ही चौबीस घंटे के अंदर ऑक्सीजन की होम डिलीवरी करने की सुविधा दी जा रही है और जिससे लोग काफी खुश नजर आ रहे हैं। बता दें कि हरियाणा सरकार ने एक महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए यह कहा था कि घर घर तक ऑक्सीजन की होम डिलीवरी की जाएगी, जिससे मरीजों को ज्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा और घर पर ही रहकर उन्हें ऑक्सीजन की सुविधा दी जाएगी।
यहाँ मेरे दादा की तबीयत पिछले चौदह दिन से काफ़ी ख़राब चल रही है। उनको कोरोना से वो संक्रमित हैं और यहाँ पे उनका ऑक्सीजन है जो वो पहले नाइन्टी नाइन्टी फाइव तक था, बट अब फोर्टी फोर्टी फाइव तक बीच में आ गया था। तो यहाँ पे हमने कुछ लोगों से कांटेक्ट किया तो यहाँ पे सरकार के हम बहुत ज़्यादा आभारी हैं, जिला प्रशासन के बहुत आभारी हैं। उन्होंने घर घर रेड क्रॉस सोसाइटी के थ्रू घर घर ऑक्सीजन सिलेंडर पहुँचाने की स्कीम मुहैया कराई है, जिससे अब इनका ऑक्सीजन नाइन्टी नाइन्टी एट तक मेंटेन बना हुआ है। तो सरकार का।
हरियाणा सरकार द्वारा एक ऐतिहासिक निर्णय लिया गया है कि जो होम डिलीवरी ऑक्सीजन सप्लाई की जाए।
जिसका एक पोर्टल भी बनाया गया है oxygen H R Y dot in. इस पोर्टल पर लोग जो है अपना रजिस्टर्ड करें और रजिस्टर्ड करने उपरांत उसकी वेरिफिकेशन की जाती है रेडक्रॉस सोसाइटी द्वारा, और जैसे ही उनकी आवश्यकता अनुसार तुरंत से तुरंत यानी कि जल्दी से जल्दी उनको जो है ऑक्सीजन सप्लाई दी जा रही है। इसके लिए हमने तीन स्थान निर्धारित किए हैं, तावड़ू, नूह और फिरोजपुर। तीनों स्थानों पर हमने उपलब्ध मात्रा में जो है ऑक्सीजन सिलेंडर कराया गया है। उपायुक्त महोदय के माध्यम से अति जल्दी से जल्दी हमें जो है हर रोज़ नियमित रूप से जो है मेडिकल ऑक्सीजन सप्लाई प्राप्त हो रही है और लोगों को इसका काफ़ी मेवात में जो है फ़ायदा हो रहा है। अब तक लगभग जो है हमने पचास से अधिक लोगों को ये है पिछले दिनों से अब तक।
दमदार समाचार लगातार में फिलहाल मेरे साथ इतना ही। खबरों के लिए आप बने रहिए Anb News के साथ।